तो आज हम करने वाले हैं इस घर की wall cutting और पाइपिंग करके भी दिखाएंगे। तो ये वीडियो हमारा इस घर का पार्ट टू है। पार्ट वन में हम आपको दिखाए थे इसमें छत में हमने पाइपिंग कैसे की हुई है। तो wall cutting से पहले हमको सेफ्टी से बांधना ज़रूरी है क्योंकि इसमें बहुत डस्ट उड़ता है। और wall cutting करते टाइम चश्मा का भी प्रयोग ज़रूर करें क्योंकि आंखों में भी काफ़ी धूल चला जाता है, इसलिए चश्मा भी ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम किचन से ही स्टार्टिंग कर लेते हैं। ये रहा हमारा किचन और इस साइड हमारा, इस साइड से किचन का लाइन जाएगा एमसीबी तक। तो इस साइड हमारा स्लैब है, इस साइड भी हमको एक बोर्ड चाहिए होंगे इंडक्शन के लिए, मिक्सर विक्सर चलाने के लिए। तो यहाँ पे बैंड ड्रॉप किया हुआ है, तो यहाँ से हम सीधा ले लेंगे यहाँ बोर्ड तक। यहाँ हमको एडजस्टमेंट के लिए भी पॉइंट चाहिए होंगी। तो और इधर हमको फ्रंट साइड बारह मॉडलर का बोर्ड भी देना है। इस साइड झज्जा होने के कारण हमें वहाँ से छेद करके उस साइड से बैंड के थ्रू इस साइड ले लेना है। तो उससे पहले मशीन को चेक कर लेते हैं। तो मशीन हमारा प्रॉपर तरीके से चल रहा है। तो उससे पहले हम कटिंग कर लेते हैं। वीडियो पे बने रहिए। इस तरीके से ऊपर से नीचे तक बोर्ड तक हमको काट लेना है इस तरीके से। और उसके बाद काटने के बाद हमको इस तरीके कुछ इस तरीके से छेने हथौड़ी की मदद से हमको झिर्री निकाल लेना है। तो देखिए कितनी आसानी से चल जा रहा है, बहुत ही आसानी से जा रहा है हमारा झिर्री निकल रहा है, देख सकते हैं। तो वीडियो पे बने रहिए, हम झिर्री निकाल लेते हैं। उस साइड भी हमारा कटिंग हो चुका है। अब हमको उस साइड छेद करके उस साइड से हमको पाइप लेना होगा और इस साइड पार करना है। इस साइड का भी कटिंग हो गया है, सिर्फ ढलाई बाकी है। तो यहाँ एडजस्टमेंट के लिए हमको यहाँ पे एक पॉइंट देना होगा, सर्कुलर बॉक्स, तो वो हम कर लेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं सिक्स मॉडल के लिए यहाँ पे भी कट चुका है, बोर्ड बन चुका है यहाँ के लिए। उधर कटिंग हो रहा है तब तक हम इस बोर्ड का झिर्री निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं कितनी आसानी से हमारा झिर्री निकल रहा है, तो कितना फिनिशिंग के साथ निकल रहा है, देख सकते हैं। पाँच इंच का दीवार होने के बावजूद भी हमने किस तरीके से काटा है, किस तरीके से झिर्री निकाला है, देख सकते हैं। पाँच इंच का होने के बावजूद भी हमने आर पार नहीं किया, कितनी आसानी से हमारा झिर्री भी निकल जा रहा है, देख सकते हैं कितना फिनिशिंग के साथ हमारा कटिंग हुआ है। तो इस जगह पे हमारा लगेगा मीटर और साइड में ही हमारा एमसी बॉक्स लगने वाला है, तो उसकी भी हम कटिंग कर लेते हैं।
एमसी बॉक्स का कटिंग कर लेते हैं हम। वीडियो पे बने रहिए, काफ़ी कुछ देखने को सीखने को मिलेगा हमारे इस वीडियो में। हम आपको पूरा इस घर का पाइपिंग तक दिखाएंगे, लास्ट तक बने रहिए। तो देख सकते हैं कितना डस्ट उड़ता है कटिंग के टाइम, इसलिए प्रॉपर तरीके से बांध लेना चाहिए, ढक लेना चाहिए मुंह को, ताकि हमारा ज़्यादा से कम से कम धूल घुसे। तो एमसी बॉक्स का भी कटिंग हो गया लगभग, देख सकते हैं इस तरीके से, कुछ इस तरीके से हमने काटा है। तो अब उस साइड हमको कटिंग करना है, इस साइड, इस साइड हमारा एक बैंड ड्रॉप किया हुआ है, जो कि यहाँ से हमको इस साइड लाना है। यहाँ हमको सर्कुलर बॉक्स एक बनाना है, इस साइड से हमको यहाँ पे एगो बोर्ड देना है, जो कि यहाँ का, यहाँ वॉल का लाइट सारा यही से ऑपरेट हो। और इस समरसेबल का भी कुछ, इस समरसेबल का जो वायर गिरा हुआ है, केबल देख पा रहे हैं, इसका भी हमको व्यवस्था करना होगा। इसके लिए इसी रूम में हमारा स्टार्टर लगेगा। तो झिरी निकालने के बाद हम कटिंग कर लेते हैं इधर। तो इस साइड का हमारा कटिंग हो चुका है। यहाँ पे हमारा लगेगा मोटर स्टार्टर, जो कि हमारा केबल गिरा हुआ देखें वो यहाँ से होके यहाँ पे उड़ जाएगा और यहाँ पे हमारा लग जाएगा मोटर स्टार्टर। यहाँ पे भी हमारा कटिंग हो चुका है। इस यहाँ पे अठारह मॉडल का बोर्ड लग रहा है और यहाँ से यहाँ हमारा मिल जाएगा, उसको हम कटिंग कर लेते हैं। तब तक यहाँ झिरी निकल रहा है, तो देख सकते हैं कितनी आसानी से हमारा झिरी जा रहा है। यहाँ कुछ इस तरीके से कटिंग हुआ है। इस साइड हमारा बोर्ड दिया हुआ है। यहाँ हमारा एलईडी टीवी के लिए बोर्ड कटिंग किया जा रहा है। तो इधर हमारा काम चल रहा है, देख सकते हैं इधर। और इस साइड भी हमारा लगे हुए हैं, इस साइड ये हमारे न्यू हेल्पर हैं, कटिंग ठीक ठाक कर लेते हैं। यहाँ भी हमारा एक रूम के लिए उस साइड जाने वाला है, तो उसके लिए भी यहाँ पे ऊपर से नीचे तक आ रहा है, कटिंग होगा यहाँ पे, वहाँ से नीचे तक होगा, यहाँ से बैंड पुश हो जाएगा अंदर रूम के लिए। तब तक हम सीढ़ी की कटिंग कर लेते हैं। सीढ़ी में हमने एक स्टेप बाद बाद हमने दो मॉडल का फुट लाइट लगाया हुआ है, उसके लिए हम कटिंग कर लेते हैं। देख सकते हैं कितना डस्ट उड़ता है, इसीलिए हमने बोला था कि सेप्टिक से बांध लेना ज़रूरी है। काफ आँखों में भी काफ़ी धूल चला जाता है, जिसके लिए चश्मा का भी ज़रूर प्रयोग करें। तो फाइनली हमारा सीढ़ी का भी कटिंग लगभग कंप्लीट हो ही चुका है। अब हमको इसका झिर्री निकाल लेना होगा। तो झिर देख सकते हैं झिर्री काफ़ी निकल चुका है, लगभग कंप्लीट हो ही चुका है हमारा सीढ़ी का भी, सिर्फ ढलाई सब बाकी रह गया है।
तो फाइनली कटिंग के बाद कुछ इस तरीके से हमारा दिख रहा है। उस साइड भी हमारा कटिंग चल चल रहा है। इधर से सीढ़ी होने के कारण इस साइड से पार नहीं हुआ तो हम लोग इस साइड से होके पार कर रहे हैं, जो कि हमको सीढ़ी के नीचे इन्वर्टर का बोर्ड चाहिए होंगी। तो फाइनली आज हमारा कटिंग हो चुका है। आपको दिखाते हैं कटिंग होने के बाद पाइपिंग कैसे करेंगे। तो यहाँ पे हमारा एक सर्कुलर बॉक्स लग रहा है, तो बैंड ड्रॉप हुआ है तो उसके हिसाब से हम पाइपिंग को, पाइप को काट लेते हैं। कुछ इस तरीके से नापेंगे और सर्कुलर बॉक्स तक नाप के हम कुछ इस तरीके से पाइप को काट देंगे। काटने के बाद मुंह वाला जो जिस साइड मुंह चौड़ा होता है उस साइड हम घुसाएंगे। तो यहाँ पे थोड़ा जाने में दिक्कत कर रहा है, इसकी हमको थोड़ी छटाई कर लेनी होगी। तो छटाई करने के बाद देखिए कितनी अच्छी तरीके से प्रॉपर तरीके से हमारा पाइप चल गया। तो उसी से हम उसी प्रकार हम पाइप को काट लेंगे नाप नाप के जितना हमको ज़रूरत पड़े। और सर्कुलर बॉक्स में कुछ इस तरीके से घुसा के दोनों पाइप को सर्कुलर बॉक्स में पुश कर देना होगा। और इस यहाँ पे हमारा गीज़र के लिए किचन है, तो गीज़र के लिए हमको दो मॉडल का बोर्ड देना होगा। और पाइप को कुछ इस तरीके से कील की सहायता से फिट कर लेंगे। यहाँ हमारा एडजस्टमेंट लगेगा जो कि इस यहाँ सर्कुलर बॉक्स को हमें चाहिए होंगी। तो चार ईटा में हमने कटिंग की है, तो यहाँ पे हम सर्कुलर बॉक्स निकाल लेते हैं, कटिंग नहीं किया हुआ था तो हम बॉक्स का जगह बना लेते हैं प्रॉपर तरीके से। यहाँ पे जैसे बैठ जाए तो यहाँ पे साफ़ कर लेते हैं। तो हमारा फाइनली यहाँ भी सर्कुलर बॉक्स का जगह बन गया है। अब हमको यहाँ से यहाँ एगो पाइप नाप लेना है। तो यहाँ से हम लंबा पाइप ले रहे हैं, लंबा पाइप वहाँ से बोर्ड तक नाप के काट दिए और सर्कुलर बॉक्स को कुछ इस तरीके से हम घुसा देंगे। यहाँ पे हमने कटिंग नहीं किया पाइप का, पूरा लंबा लगा दिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारा पाइप भी प्रॉपर तरीके से फिट हो गया है, घुस गया है। तो इसको भी हम कील की सहायता से फिट कर लेते हैं ताकि हमारा हिले डुले ना। दोनों साइड से कील का प्रयोग करें। देखिए हमारा कितनी अच्छी तरीके से फिट हो चुका है। अब हम सिक्स मॉडलर बोर्ड लगाएंगे, तो उससे पहले इन सबको निकालना पड़ता है बोर्ड फिटिंग से पहले, ताकि पाइप हमारा जा घुस पाए। तो देखिए कितनी अच्छी तरीके से फिट हो गया है सिक्स मॉडल का। अब हम कील की सहायता से इसको हम फिक्स कर देंगे ताकि हिले डुले ना। तो दोनों साइड से हमने कील मार दिया है, तो सेम उसी प्रकार इस साइड भी हमको कटिंग कर लेना है। इस साइड से हमारा उस साइड हमारा एगो पाइप जाएगा ताकि हम बोर्ड तक ला पाएँ। इस साइड हमारा जज्जा होने के कारण उसी साइड से हमको लेना होगा। तो हमने एगो पाइप पार कर दिया।
अब हमको कील की सहायता से इसको भी सपोर्ट कर देना है। तो हमारा किचन का काम कंप्लीट हो चुका है। सेम उसी प्रकार सब जगह इसी प्रकार हम पाइप को नाप नाप के काट काट के कील की सहायता से फिट कर लेंगे। तो फाइनली यहाँ का भी लगभग काम कंप्लीट हो ही चुका है। अब हम कील की सहायता से इस पाइप को प्रॉपर तरीके से फिटिंग कर लेंगे। अब हमारा यहाँ पे इस जगह पे हमारा एट वे मतलब आठ मॉडलर का बोर्ड लगने वाला है और इसी आठ मॉडलर का बोर्ड से होते हुए हमारा रूम के अंदर चल जाएगा, जो कि बारह मॉडलर बोर्ड में निकल रहा है। किचन में जिस तरह हमने देखा कि झज्जा निकला हुआ था, सेम उसी प्रकार इस रूम में भी हर रूम में झज्जा निकला हुआ है फ्रंट साइड में ही। तो उसके लिए हमको बाहर साइड से लाइन लेना पड़ रहा है, जो कि इस बोर्ड से होके उस बोर्ड में चल जाएगा। तो हमने यहाँ भी आठ आठ मॉडलर का बोर्ड लगा दिया। अब हम इसको भी प्रॉपर तरीके से कील की सहायता से फिट कर लेते हैं पाइप को, ताकि हमारा निकले ना। तो हमारा बोर्ड भी यहाँ प्रॉपर तरीके से फिट हो चुका है, ज़्यादा निकला हुआ भी नहीं है। तो कील की सहायता से हम इसको अच्छी तरीके से फिट कर लेते हैं। तो देखिए उधर हो चुका है। अब हम सीढ़ी पे आ गए हैं। तो सेम उसी प्रकार हम यहाँ भी पाइपिंग का काम कर लेते हैं अपने हिसाब से, जिस जिस तरीके से हमने काटा है उसके हिसाब से हम पाइप को नाप नाप के काट लेंगे। वीडियो पे बने रहिए, तब तक हम पाइपिंग का काम कर लेते हैं।
Are you all my personal dream? Are you all my personal dream? My personal dream.
और यहाँ से होते हुए हमारा एगो पाइप पुश हो जाएगा, जो कि हमारा उस साइड से होके सीढ़ी के नीचे निकल जाएगा। सीढ़ी के नीचे हमको इन्वर्टर का बोर्ड देना होगा। और ये हमारा सीढ़ी का ऊपर जो घर होता है, वो छत में जो एक रूम बना हुआ होता है, उसके लिए लाइन जाएगा। उसके लिए हम ऊपर उठा दिए एक पाइप, इसको भी हम कील की सहायता से प्रॉपर तरीके से हम फिट कर लेते हैं। तो फाइनली हमारा लगभग सीढ़ी का भी काम हो चुका है पाइपिंग का। तो सभी पाइपों को हम कील की सहायता से प्रॉपर तरीके से फिट कर लेंगे। यहाँ भी हम ऐसे कुछ इस तरीके से नाप के पाइप को काटने के बाद कुछ इस तरीके से फिट कर देंगे। कुछ इस तरीके से कील ठोक के हम इसको प्रॉपर तरीके से इसको पैकिंग कर देंगे ताकि हिले डुले ना। यहाँ भी कंप्लीट हो चुका है और सीढ़ी का काम कंप्लीट होने के बाद कुछ इस तरीके से दिख रहा है। यह हमारा छत्ती के ऊपर चल गया। और ये जो पाइप है, ये पाइप हमारा यहाँ पे जा रहा है। यहाँ पे हमारे सीलिंग में एगो नौ वाट का एलईडी बॉक्स लगा हुआ है, जो कि इसी पाइप से होके आएगा। और यहाँ पे जो आपको दिखाएं किचन है, ये उस किचन का हमारा लाइन इधर से पार हो जाएगा। तो इसकी भी हम पाइपिंग कर लेते हैं। वीडियो पे बने रहिए, बिना स्किप किए देखते रहिए। हम आपको लास्ट में इसका फुल पाइपिंग कैसे हुआ है इस घर का पूरा वीडियो आपको दिखाएंगे, हर एक रूम का। तो काम कंप्लीट होने के बाद बोर्ड को कुछ इस तरीके से जाम भी कर देना पड़ता है ताकि हमारा हिले नहीं, बाद में हमारा टेढ़ा मेढ़ा ना निकल जाए बोर्ड। इस तरीके से हम जाम कर लेंगे कुछ इस तरीके से। तो आज हमारा पाइपिंग का भी काम कंप्लीट हो चुका है। ये हमारा एक हॉल टाइप का ही है जो कि आप देख पा रहे हैं। और इस साइड हमारा इस साइड हमारा एमसी बॉक्स लगा हुआ है और यहाँ पे हमारा मीटर लगेगा, जो कि सारा सर्किट यहीं पे आने वाला है जितना भी हो। तो इस साइड से इस साइड हमारा दो बेडरूम है और बाथरूम वगैरह है। तो इस साइड का सारा सर्किट यहाँ से होते हुए इधर से होते हुए हमारा यहाँ पे बैंड ड्रॉप किया हुआ है, जो कि इधर से होते हुए हमारा उस साइड चल जाएगा। और उस साइड से होते हुए यहाँ पे भी हमने एक बैंड देके रखा हुआ है। तो इस बैंड के सहायता से हम यहाँ पे सारा सर्किट लाएंगे। और ये जो आप किचन देख पा रहे हैं, ये हमारा किचन इस जगह पे निकलेगा। किचन का लाइन यहाँ से होते हुए हमारा एमसी बॉक्स तक आ जाएगा। और यहाँ पे सामने की ओर अठारह मॉडलर का बोर्ड लगा हुआ है कि यहाँ इतना लाइट बाहर और वॉल में भी जितना होल्डर वगैरह लगेगा सारा लाइट यहीं से होगा।
और इसमें है यहाँ पे हम इस जगह मोटर स्टार्टर करने वाला है, जो कि आप ये पाइप नीचे की ओर देख पा रहे हैं, ये नीचे काटा हुआ है। ये जो केबल पड़ा हुआ दिखाई दे रहा है, ये केबल ये केबल यहाँ से होते हुए यहाँ से होते हुए इस जगह पे आ जाएगा। यहाँ पे हमारा मोटर लग जाएगा। तो यहाँ का काम देख चुके हैं, समझ गए होंगे कैसे किस तरीके से काम है। ये हमारा एक टाइप का बेडरूम हो गया, रूम है हमारा। तो इधर से आने का दो रास्ता है, ये हम आए हैं और यहाँ पे हमारा सामने की ओर बारह मोटर का बोर्ड लग रहा है और इस साइड हमारा बेड रहेगा, जिसके लिए हमने तीन मॉडल का बोर्ड दिया हुआ है। और यहाँ पे हमारा होल्डर लगेगा। सीलिंग में एक दो तीन चार, चार लाइटें हैं और एक फैन बॉक्स है। और यहाँ का लाइन उस साइड से हम लिए हुए हैं, बोर्ड तक आएगा, जो कि यहाँ से पार किए हुए हैं। इस साइड झज्जा होने के कारण यहाँ पे इस जगह पे निकलेगा और यहाँ से होते हुए इस पाइप के थ्रू इस बोर्ड तक आएगा। और इस बोर्ड से होते हुए बेंड के सहायता से हमने पार किया हुआ है, जो कि इस बारह मॉडलर बोर्ड में आ जा रहा है, देख पा रहे हैं इस बारह मॉडलर बोर्ड में, जो कि सारा लाइट यही से ऑपरेट होगा। और हमारा इस साइड एसी के लिए भी एगो दो मॉडल का बोर्ड लगाए हुए हैं, इस जगह पे हमारा एसी लगेगा। तो यहाँ का भी फाइनल काम देख ही चुके हैं, समझ गए किस तरीके से क्या हुआ है। और ये हमारा किचन हो गया। किचन में सामने बारह मॉडलर का बोर्ड है, यहाँ इसका भी उस साइड से लिए हुए हैं, जो कि आप देख चुके हैं, उस साइड से हमने लिया हुआ है। तो इसका पाइपिंग आपको दिखा लेते हैं कौन सा है। साइड से ये जो आप देख पा रहे हैं ये ही वाला, वो ऊपर से होते हुए इस दो मॉडलर बोर्ड में आया ये पाइप, और यहाँ से होते हुए इस बेंड की सहायता से हमने, इस बेंड की सहायता से हमने दो बारह मॉडलर बोर्ड में पार यहाँ। और इस साइड हमारा है, तो इस साइड भी हमको एक बोर्ड होंगी, तो साइड भी हमने को उतारा है। यहाँ एडजस्टमेंट के लिए कलर बॉक्स दिया हुआ है और ये पाइप यहाँ पे सिक्स मॉडलर बोर्ड में आ जा रहा है, जो कि हमारा हीटर वगैरह जो भी चले मिक्सर विक्सर यहाँ पे लिए, यहाँ के लिए दिया हुआ है। तो इस साइड हमारा एक गीज़र का ज़रूरत है, तो इस साइड हमने दो मोटर का बोर्ड दिया हुआ है, जो कि गीज़र यही से इसको लाइन मिल जाएगा। और यहाँ से किचन का हमने एमसी बॉक्स तक ले गए हैं, यहाँ से ही हमारा बाहर साइड जाएगा लाइन। अब सीढ़ी का काम भी देख लीजिए, पहले भी आप देख चुके हैं, लेकिन कंप्लीट होने के बाद दिखाते हैं। कुछ इस तरीके से लग रहा है। यहाँ सीलिंग में हमारा एक नौ वाट का लाइट बॉक्स दिया हुआ है, जो कि हमारा इस दो मॉडलर बोर्ड से इसका स्विच रहेगा। यहाँ पे दो स्विच रहने वाले हैं, एक सीलिंग के लिए और एक वो ये स्ट्रेट लाइट पूरा एक ही स्विच से ऑपरेट होगा और ये छत के ऊपर चल जा रहा है। तो यहाँ का काम कुछ इस प्रकार हुआ है। और ये जो आप देख पा रहे हैं एक पाइप उस साइड ये आया हुआ है, इस साइड से नहीं आया तो उस साइड से हमने ले लिया है, जो कि हमारा इन्वर्टर के बोर्ड पर निकल जा रहा है। इधर से हमने लिया हुआ है, देख सकते हैं कि आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके से हमने लिया हुआ है बाहर साइड। और इस साइड हमारा कुछ इस तरीके से काम हुआ है। ये एक हॉल टाइप का ही हो गया।
और यहाँ पे टोटल हमारा छः लाइटें लगाई गई है, चार गो है हमारा नौ वाट का एलईडी बॉक्स और दो गो हमारा तीन वाट का एलईडी बॉक्स बीच बीच में। और यहाँ पे हमारा फैन बॉक्स है और इस पाइप से होते हुए यहाँ पे एलईडी बॉक्स के लिए बोर्ड दिया हुआ है। यहाँ का सारा सर्किट इस जगह पे रहेगा, अठारह मॉडल का बोर्ड दिया हुआ है। और इस साइड हमारा बेडरूम है, बाथरूम भी है। तो इस साइड लेफ्ट साइड भी हमारा बाथ बेडरूम है और राइट साइड भी बेडरूम है। और यहाँ पे टोटल आठ लाइटें लगाई गई है, तीन वार्ड का किनारे किनारे छः गो है, जो कि इसमें सी ओ बी स्पॉट लाइट लग जाएगा। और बीच में हमने दो एलईडी बॉक्स लगाए हुए हैं नौ वाट का। और ये जो सर्कुलर बॉक्स देख पा रहे हैं ये रूम की तरफ पुश हुआ है। तो यहाँ का सारा लाइट इस बारह मॉडलर बोर्ड में रहेगा, जो कि यहाँ का लाइट। और ये हमारा बेडरूम है। बेडरूम के लिए सामने की ओर हमने बारह मॉडल का बोर्ड लगाया हुआ है और इस साइड हमारा रहेगा बेड। तो बेड के लिए भी हमने तीन मॉडल का बोर्ड लगाया हुआ है और बेडरूम का लाइन हमारा इधर से निकल जाएगा। और यहाँ सीलिंग में हमने चार लाइटें लगाई है और इस साइड हमारा बेड ड्रॉप हुआ है, तो यहाँ पे हमने एक वो होल्डर लगाने के लिए पॉइंट दिए हैं। और ये बोर्ड जो लग रहा है ये बोर्ड आपको दिखाते हैं किस साइड के लिए है। ये हमारा एक अलमारी टाइप का बन जाएगा। यहाँ से जो आप देख पा रहे हैं यहाँ से हमारा एक दीवार बनेगा इस साइड। तो इस साइड हमारा कवर हो जाएगा, तो ये एक अलमारी टाइप का निकल जाएगा। यहाँ पे सीलिंग में हमने नौ वाट का एलईडी बॉक्स दे के रखा हुआ है। और यहाँ पे हमारा लगेगा गीज़र, जो कि उस साइड से बाथरूम आने का रास्ता है होगा। तो उस साइड से बाथरूम आने का रास्ता होगा तो इस साइड दीवार बन जाएगा। तो उस इस कोना में हमारा गीज़र रह जाएगा। और यहाँ पे हमारा एग्जॉस्ट फैन के लिए जगह दिया हुआ है। और यहाँ पे होल्डर रह गया। यहाँ पे सीलिंग में भी लाइट है, नौ वाट का लाइट लग जाएगा, एलईडी बॉक्स दिया हुआ है। और उसी के लिए यहाँ पे पाइपिंग की हुई है बाथरूम के लिए। इस साइड से होते हुए हमारा इस बॉक्स होता आएगा और इस बोर्ड से होते हुए हमने डबल बेंड दे के उस साइड पार कर दिया है, जो कि हमारा बाथरूम का बाहर साइड बोर्ड रहेगा। तो उसके लिए हमने इस साइड से दिया हुआ है चार मॉडलर का बोर्ड, जो कि इसमें मैनेज हो जाएगा। उससे हम उसी प्रकार उस साइड भी किया हुआ है, उसके लिए बाहर में बोर्ड दिया हुआ है। तो बेडरूम का कुछ इस प्रकार काम हुआ है। इस साइड हमारा एसी का पॉइंट दिया हुआ है, जो कि आप देख पा रहे हैं, दो मॉडल का बोर्ड दिया हुआ है इस जगह पे। यहाँ हमारा एसी लग जाएगा और ये बैंड दे के पार किए हैं। उस साइड हमारा एक लाइट लग जाएगा, बाहर साइड है। तो सेम उसी प्रकार इस रूम का तरह भी यहाँ पे काम किया हुआ है। यहाँ पे सामने की ओर बारह मॉडलर का बोर्ड लगाया हुआ है और इस जगह से हमारा बेडरूम का लाइन निकल गया है, जो कि बोर्ड के नीचे आ जाएगा। जाने के कारण बाहर साइड लिया हुआ है यहाँ पे। और इस साइड भी हमारा एक अलमारी टाइप का बन जाएगा, उधर बाथरूम बनेगा। उसके लिए हमने यहाँ पे इस तरीके से पाइपिंग की हुई है, देख पा रहे हैं। सेम उसी प्रकार उस रूम में किया हुआ था, सेम उसी प्रकार इस साइड भी हमारा एसी लग जा रहा है। सेम उसी रूम की तरह इस रूम में भी काम किया गया है।
तो हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे ही हाउस वायरिंग से जुड़ी videos देखने के लिए सब्सक्राइब करके रखें हमारे चैनल को। आपके लिए ऐसे ही और हाउस वायरिंग से जुड़ी videos लाते रहेंगे। तब तक के लिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।